रे ससुरो तुम पांच ट्रीमना डारर की अर्थवस्ता तयार नहीं कर पाए तुम चालिस की का खाग तयार करोगे ता है आप जैसे लोग दलाली करते हो भरती जंता पाटी के आप लोगों को चुलू बर पानी में डूपके मर जाना चाहिए आप लोग मोदी जी से कभी और अगर आप मेरे प्रधानमंत्री को सैंड और बेल की संग्याद होगे तो यह आप महन नहीं सहेगा भारत रोज डिबेट होता है अल्लाबो ललकार देखते नहीं है अप ललकार में क्या कहते हैं मोधी मोधी जी मोधी जी मोदी जी मोदी जी मोदी मोदी होते और कुछ नहीं हो ता जिते भी मीडिया चैनल है उसाब भारतिये जनता पार्टी के दलाल हैं उनकी तो तीन दवाई जूता चपल और कुटा ही अरे देस अगर मजबूत होता आप लोगों को फक्र होना चाहिए आपंबारी अडानी आमबानी अड़ाने पर फक्र करिए गाली देना बंद करिया आप लोग अगर गुम्रा हो चुके हैं अरे सुनो सत्ता के दला लो नमस्कार आज का दिन बहुत जादा खास है आज है 31 दिसंबर 2022 और आज हम 2022 को अलविदा कहने वाले हैं और 2023 का स्वागत करने के लिए तयार हैं लेकिन आज जिस जमीन पर हम खड़े हैं वो शान्ती अहिंसा सद्भाव समर्पन की ये जमीन है ये है राजगाट गाधी जी की समाधी है यहाँ पर और इसलिए हम इसे शान्ती स्थल भी कहते हैं जहां से अहिंसा का संदेश भी पू का मकान मिल जाएगा 24 घंटे बिजली हो जाएगी सो इसमार्प शहर बन जाएंगे ये तमाम वादे 2022 तक के लिए थे और हमारे साथ अनुराग हो जहा है जो किसी परिचे के अब मोहताज नहीं है जो अब पूरी दुनिया में देश में वाइरल हो चुके हैं लेकिन वाइर गंटे बिजली मिल रही है सबको दिक्कत क्या है बाई कहां पर मिल रहे सारी सुध है कहां दे गई आप यह मुझे बताओ पहले पूरे देश में किसानों की आदुगनी हो गई बिलकुल दावा है उनका काला कान उन तो पा गया दूसरी बात सो स्मार्ट सीटी कहां पर बन पार्टी ब्रस्थ हैं सबसे वर गई कोई है तो भारतिय चंता पार्टी है इसका समापन भी कर देना चाहिए आप राजनितिक बयान दे रहे हैं मीडिया सबसे बड़ा देश भक्त है मीडिया सत्ता की दलाली करता है आप जैसे लोग दलाली करते हो भरती है जंता पाटी के आप लोगों को चुलू बर पानी में डूपके मर जाना चाहिए आप लोग मोदी जी से कभी पूछे स्मार्ट सिट्या कहें नहीं बनाएं मोदी जी रोज सवाल पुछती है मीडिया देखते हैं टीवी आप अखबार पढ़ते हैं अखबार में कहा दिखाते हैं मोदी जी ने ये कर दिया मोदी जी ने फलाना कर दिया मोदी जी ने धमाका कर दिया जामोदी जी ने अपनी मा को सदहन्जली देने के बाद में अरे जंडी दिखा रहे का दिखा दे भाईया तुम एक दिन भी सांथ नहीं बेट सकते मासे बढ़ा है कोई कोई मासे बढ़ा है आप बताईए राश्धर्म निभा रहे हैं यह कौन सा धरम है पुत्र धरम नहीं स कर पाया और राश्ट से क्या प्रेम करेगा बहिए जो अपनी मा का नहीं हुआ एक दिन का समय नहीं दे सकते जब से मोधी सरकार आई है राश्टवाद फैल चुका है देश में कहां सो रहें भाईया नुरागाव कहां राश्टवाद फैलाया बताओ दो तिन जगह का नाम चाहिए शब्स हो खाया भाई शब्स ही या दिन आम आयंगे मोधी नाम बागी नर्य दरक्रह आई है इंटर वही है जो मिटा दें हो इननों क्या काता है मैं नहीं छुकने दून नहीं घृगोंके मैं देस नहीं भीकने दूंगा भाईयो नो μित्रों अब क्या कर रहे हैं अरे बाई आप समझ नहीं पा रहा है अंतराश्टे समझ जानते हैं पाकिस्तान पस्त हो चुका है चीन थर-थर कहा पर आ है टीवी देखा करिए टीवी से ही तो मुझ से तोप दागते हैं टीवी पे तो पता नहीं क्या-क्या दिखा देते हैं टेवी प वक्त रहोगे, चार्टुकार हो, तुम भारतिया जन्ता पाटी के दलाल हो, चार्टु कारिता करेंगे, चार्टु कारिता करोगे, तो देश का बेडगरक हो जाएगा भारत, देश को आगे बढ़ाना है, आर्थ ववस्ता को दस ट्रिडियन ले जाना है, अच्छा, इनके ज देश नहीं बिकने दूगा जुगने दूगा जंगल दिया डानी को तेल हवा अंबानी को लाल किला दिया डाल मिया को अपताज महल की बारी है साहब की लीला न्यारी है देश की बिक्री जारी है और अगर आप लोग भारतिय जंता पार्टी की दलाली करते रहे तो आम आदम भीजेपी सानसत प्राग्य ठागुर को क्या मानते हैं अप हमतों नहीं कहते हैं वह भाई साध्यवी में मानता ही नहीं साध्यवी जानते हไūंचिको कहते हैं बताओ आप बताओ जो रुद्राक्षि पहने जो तिलframe लगाए तो जो साथ भी होगा तो चाकुशुरी की बात करेगा बड़े भागत तो अमें ib宇म नहीं यूगी जी कि मैंने मानता हिसहा ही सद्वी होगा साथू होगा उसे राज सत्ता से कोई मतलब नहीं होगा थीग है अब यह लोग सत्ता में बेठे हैं Аगर सत्ता में बेठे थो साध सब्सक्राइब एक बात बताईए किसकी वज़ेसे बठैंग तो आप बताईए मेरी वज़ेसे बैठे हैं इसे लोगों को ओंटी पहने वोट दिया आप ने 2000 में दिया निस में दिया वोट में वडे़्य और 2020 में डो 2022 में भी आपने बीजेपी को वोट दिया कि ने दिया अरे सत्ता के दलालो अभी मैं 19 साल का हूँ पहली बार में ने सिर्फ परधानी के चुणाव में उट दिया है और चौबिस में इतना आग उगलेंगे आप 19 साल में अरे बहुत बढ़ भक्त लेते हैं जहां से गोबर भक्त लेते हैं किसी पार्टी में यह और एक बात और बता दें उननिस साल के हैं परधानी का यह ओट डाला है और चौबिस में देंगे तो आपको पता है उसको ओट दूँगे एक तो यह कहता है जो परधान मंतरी हमारा है हम तो कहते हैं बहुत बढ़े हैं परधान मंतरी है तो कहते हैं लाल किला बेंच आप कहना चाहते हैं कि हमको हिम्मत देने वाला कॉंग्रेस है यह कहना चाहते हो ना नहीं आप किसी पार्टी से जुड़ गए हैं अच्छा तो आप मुझे कॉंग्रेसी कहने वाले या जो लोग मुझे आप लगाते हैं उनके पास परमाट पत रहे किये कॉंग्रेसी है आप कॉंग्रेस की जुबान बोल रहे है इसलिए लग रहा है अच्छा और ये जो आहिंसा की आवाज उठाता है जो चाकु छूरी रखने की बात करता है तो तो सीधे तोर पे भाई दंगाई है सीधे तोर पे दंगाई है जो मार काट की बात करता है भाजपाई नहीं दंगाई है जल्द घिरफतार हो जाएंगी साधवी बिल्कुल होना चीए मैं तो कहता हूँ कि मोधी सरकार और अमिस साजी के कानों में मेरी बात पहुंच रही हो उन्होंने अमिस साजी को निकम्मा बोलने का काम करा है जैसा कि पापा को निकम्मा बोलने काम अगर किसी सांसदने करा है तो साथ भी परग्या है क्योंकि प्रसासन किसके हाथ में आप बताईए बताईए सत्ता के दलालो कुछ हाथ आजाता भी है बताईए प्रसासन किसके हाथ में प्रसासन सिविल सर्विंट के हाथ में अमिस साज इसकी देख रहे करते हैं नहीं करते हैं ग्रेह मंत्राले में भी आते हैं लोग, करते हैं नहीं करते हैं मिल्म्हीं साजी, अब को दिक्कत आ गई, अमिच शाह को निकमा बोलागा, करें में, तो हम सा हैं इस सा जपको बैठेंगे, अगर कॉंग्रेस का यह आम आदबी पाल्टी का यह और पाल्टी हो बेंस होता है, अगर मोधी जी को कोई सेर बोलने का काम करेंगे मैं उसके भी खिलाफ हूँ और अगर मेरे माननीए ग्रह मंत्री जी को भी चपन इंच का सीना अशेर छोड़िये आप चपन इंच का नाप के आई हो यार वही बात आ जाती है फिर 56 का किस का होता है, सांड का होता है, बेल का होता है और अगर आप मेरे प्रधान मंतरी को सांड और बेल की संग्या दोगे तो यह अपमान नहीं सहेगा भारत कौन संग्या दिया हम मुठ तोड के जवाब भी देना चाहते है अगर मेरे प्रधान मंत्री को जानवर की संग्या दी तो हम मुह तोड़ना भी जानते हैं शेर हैं वो दी शेर अरे हम क्या कहे रहे हैं सत्ता के दलालो मेरे प्रधान मंत्री जी हो लोग पुरुस हैं वो महापुरुस है अगर उनको जानवर की संग्या देनी की कोसिस करी तो ये भारत मुह तोड़ जवाब ने लावपुरुष की संग्या एक ही वेक्ति को मिली है सरदार बल्लब भाई पटेल कहां से आते हैं आप ऐसे दिल्ला नहीं कर सकते हैं कहां से आते हैं ये गांधी ज को इस लोगर नियमिंब दिखते हैं जरूमें करें घं़या गया भ किसी पार्टी शन Heh अष Woo MR बताइए था थ reminds दूमी ने जो वादा किया था वहाजार भाईस तक पूरा हो गया पूस्ट नहीं पूरा किया कुछ इन उड़ाज पैसे नहीं dal है तो अपने आका से बोली आका है आपके मौति जी तो उनसे बोली है ना सत्ता की धलाली करने के लिए आपको पैसा मिलता है भारती जन्ता पर्टी की जाटु कारिता करते के लिए आपको पिशा मिलता है तो bullet train में बेटने के लिए कहे नहीं मिलता है बताइए सपना सपना तो यह खीया एक और सपना थी 2014 में आये थी वो मोदी जी एक सपने के रूप में आये थे मैं तो कह तो मोदी जी अगर 2014 से पहले का भासड अपने सुन लेंगे न मोजूदा सरकार महंगाई की मा लेने तक तैयार नहीं मोदी जी न सदन में कितनी बार मां बोला है महंगाई का आप बथाओ कितनी बार बोला कितनी बार पाकिस्तान को लल्कारा उससे क्या मतलब आप लल्कारा अचार přिस्तान देट की तो फर्जे में क्यों बता हूं किया ना किया वो भाई वो जानते हैं लेकिन मैं उपलब्धियों की बात कर रहा हूं दो हजार बाइस उपलब्धियों भरा रहा है बता हो तो इनो बता तो रहा हो आपको गता है बाईस दुनिया के 20 बड़े विवस्थाओं की यह ध्यक्षता कर रहा है अरे कुछ नहीं कर रहा है कुछ नहीं कर रहा है ये सिर्फ दलाली करते हैं बस और आप जैसे पत्रकार भी इनकी दलाली करते रहते हो भीया दलाली छोड़ो सत्ता पच्छ से सवाल करना शुरू करो अगर भारत को बचाना चाहते हो ये देश बाबा साप अमबेडकर के सम्मिधान से चलेगा ना कि इनकी साधवी परग्या क कहने से चाको और छोडी से चलेगा भीया देखो ये कुछ नहीं करेंगे ये स्रीप बेचने का काम करेंगे क्या वेचा क्या अभी बताया तो रेलोवे बेच दिया अगर जो भाई अरे निजी करन बोलते हैं या प्राइबेट सेक्टर का विरोधी नहीं हूं सबताय और जो घंट करेंगे तो प्राइबेट सेक्टर वाले भी ठीक ढंक से काम नहीं करेंगे गज़ अगर जिसने रेलोवें स्टे सन पे चाय बेची होगी भी रेलोवें श्टेशन बेचने का काम करेंगा आप बताओ जिसने दूद की बनी चाय बेची होगी तो आपके बेट में दर्द हो रहा है कि दो हजार तेस में एक और नार आया है चार सो पचास बंदे भारत एक्सपर्स ट्रेंड चलाई जाएगी चलाई जाएगी साथ हो गई है यह आठ साथ हो चुकी है भक्त के कहने से आपको क्या लगता है कि हिंदू राष्ट बन जाएगा जातिवात की राजनती घातक है या फिर धर्म की राजनती दोनो जादा कौन चल रहा है भी धर्म की राजनती कौन कर रहा है कौन कर रहा है आपको नहीं लगता दोहजार चौदा से हो रही है दोहजार चौदा से किसकी सरकार है भाईया इनको देए तो इनके एक नेता कहते में उनका नाम नहीं लुगा कि ऐसी बानी बोलिये कि जमकर जगड़ा हो है और हिंदू मुसलिम कटिमरे सत्ता आपन हो है आप ब्रामण है मुझे शक है राम मंदिर बन गया आपको खुशी नहीं हो रही है मुझे दुख है इस बाग का अच्छा दुख है आपका अच्छा एक चीज बताओ में हिंदू हूं ब्रामण हूं मैं मानता हूं लेकिन अगर राम मंदिर बन गई हो तो मैं उसका सब्मा पर देश के लिए हम कुछ भी खरीज सकते हैं वहीं कहरीद लेंगे एक चीज बता हो जब महिला ससकती करण की बात मौदी जी करते हैं बारते जनता पार्टी वाले करते हैं और लाल किला पर आब के कहते हैं, संसकारी बता के छोड़ देते हैं, उस पर आप ने कितनी बाहनी सवाल पूछा? इसको संसकारी? बिलके जबानों वाले केश में, आपने पूछा कभी सवाल? पूछा कभी आपने नहीं पूछा आपने से किदना पूछाए रोज Debate होता है भारतिय जनता पार्टी के दलाल है उनकी तु Τीन दवाई जूता चप्पल और कुटाई कुटाई करेगा कौन रारों से चलेगा सिर्फ हम जनता हैं जनता जिस दिन जाग गई ना सही रूप से जैसे आप कहते हो ना कुछ हिंदु जाग रहे हैं और जो दिन सब जाग गए ना उस दिन मीडिया अपने आपको सलंडर कर देगी प्रभूत तरा हिमाम तरा हिमाम जो गलतिया हुई है मोधी से में एक नहीं एक हजार सवाल मैं नहीं कहता प्रदान मंत्री जी मेरा पेट तो गालियों से भर जाता है अरे उनका तो पेट गालियों से भर जाएगा लेकिन मेरी थाली में रोटी तो आने दो मानने ने प्रदान मंत्री जी हम तो गाली से पेट नहीं भर सकते हैं थाली में भोजन खाएंगे उसके बा भाई रिविश्कुमार ने लिव ईसरेस्थ पे कुछ बोला कौके अरोыш मतलब नी है पांच ेलोर ऐसे लोग यहां पर पड़े हैं रेवडी तो देत dale पने दो साथियों के खिलाथे कोन है दो साथी आप नहीं जानते हैं अमञानी और एक अडानी येंके दो साथी है अरे ये देश को मजबूत करने है भाई कौन आपको पढ़ा रहा है कौन मजबूत कर रहा है आप ते ववस्ता में बहुत बढ़ी जिम्मधारी है दोनों की अरे देश अगर मजबूत होता आप लोगों को फक्र होना चाहिए अामबानि अडानी पे आमबानि अडानी पे फक्र करिए गाली देना बन करिया आप लोग अगर भारत मजबूत होता विस गुरू बनने के कगार पे होता तो भारत की संपत्ती ना बिकती भारत की संपत्ती बेच मेच के यह पांच-पांच किलो रासन बाट देंगे और जब सब बिक जाएगा भारत में कुछ नहीं रह जाएगा तब यह क्या देंगे रेलवे को सरकार बेचती नहीं है उसमें शेर देते हैं इसे अच्छे से संचालन हो प्रशासन का अच्छा तो लाइसी का है बेचा एरपोर्ट का है बेचा बेंक का है बेच दिये mcdk skool का है दिये बतायए में इसलifa बेच दिया बताये केंदी वांश अगर डुणिया में एठ तो दिल्ली में तो भिल्कुल है वह तो है मैं ने भाई दिल्ली के स्कूलों सी च्छा पाई है है उसको ऊशकों मानने को त의र जारू केजरिवी चैसी नहीं दे सकती मैं तो कहता हूँ नेशनल एजूकेशन पॉलिसी पर क्या कहेंगे इतनी वड़ी उपलब्दी सरकार ने हासिल के हूँ पहले सरकार की उस पे जाओ जो उनकी उपलब्दियां नहीं आई यह भी तक एक काम कर दे मैं एक चाटा मार दूँ फिर बात में करें बह को हिंसा नहीं करनी है और हम जी जमीन पर खड़े हैं यहाँ पर यह रहा है राजगाट और राजगाट है गांदी जी की समाधी आपको लगता है कि इन्टॉलरेंस जिसे कहते हैं आस ही शुरता बढ़ रही है जिलकुर कैसे बहा देगो गांदी जी ने कहा भी आपने बात पाएंगे आतंकी चंद दिनों के पाप दूर हो जाएंगे सच्चाई दिखाई जाती हो तो हमें बताओ ना आप क्या मानते सच्चाई नहीं दिखाई जाती अखबार वाले टीवी वाले सोसल मीडिया वाले यूटूबर वाले सब भारतिय जनता पाटी की चाटूगा इर पाजगी ये है अनुराग की निराशा जो उनके बातों में जहलकती है वो चाहते हैं कि सत्ता में परिवर्तन हो मोधी सरकार सत्ता से अटे तब जाकर खुशाली आएगी तब जाकर देश में समरिधी आएगी विकास दर बड़ेगा आप क्या सोचते हैं क्या आप अनुरा करने के लिए रेट कलर के सबस्क्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निसर दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेयर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें